हेलो, नमस्कार साथियों, मैं आपके लिए BA 1st year का सोशलॉजी के पार्ट वन का सोशलॉजी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ। तो हमारा क्वेश्चन है यहाँ पे यूनिट सेकंड का कि समाजशास्त्र का इतिहास से संबंध व अंतर स्पष्ट कीजिए। तो लॉन्ग क्वेश्चन है ये, और इसमें आपको लॉन्ग क्वेश्चन के यहाँ पे शॉर्ट क्वेश्चन भी आपके क्लियर हो जाएंगे और बहुविकल्पी प्रश्न भी इससे आपके बन जाएंगे। ओके, तो हम शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन हमारा है, समाजशास्त्र का इतिहास से संबंध व अंतर स्पष्ट कीजिए। ओके, तो मानव द्वारा अर्जित ज्ञान को मुख्य रूप से दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। ओके, एक तो आपका हो गया प्राकृतिक विज्ञान, दूसरा आपका हो गया सामाजिक विज्ञान। प्राकृतिक विज्ञानों के अंतर्गत भौतिक विज्ञान आपका आता है, रसायन विज्ञान आता है, जीव विज्ञान आता है, वनस्पति विज्ञान आता है, और सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत आपका राजनीति शास्त्र, अर्थशास्त्र, मनोविज्ञान, मानव शास्त्र और समाजशास्त्र विषय आपके आते हैं। सेकंड हेडिंग है हमारा समाजशास्त्र और इतिहास में परस्पर संबंध क्या है। ठीक है, तो इसको हम देखते हैं। तो समाजशास्त्र और इतिहास के संबंध को निम्न शीर्षकों के आधार पर स्पष्ट कर सकते हैं। जैसे फर्स्ट है हमारा इतिहास द्वारा सामाजिक घटनाओं का अध्ययन। तो इतिहास सामाजिक घटनाओं के प्राचीन स्वरूप का अध्ययन करता है। ठीक है, मानव समाज में जो घटनाएं प्राचीन काल में घटित हुई हैं, मतलब पुराने समय में, उन्हीं का ज्ञान प्राप्त करके हम वर्तमान समाज की नींव डाल सकते हैं। इस प्रकार सामाजिक संस्थाओं का निर्माण अतीत काल की घटनाओं का अध्ययन करके ही किया जा सकता है। सेकंड है आपका बेटा इतिहास द्वारा सामाजिक संस्थाओं की विवेचना। तो समाजशास्त्र के अंतर्गत सामाजिक संस्थाओं का जन्म, विकास, संगठन आदि का अध्ययन किया जाता है। किंतु इस प्रकार का अध्ययन तभी संभव है जब हम ऐतिहासिक अध्ययन के आधार पर यह जान लें कि अतीत में हमारी सामाजिक संस्थाओं का स्वरूप कैसा था। मतलब जब तक हम अपने अतीत को नहीं जान पाएंगे तब तक जो है हम सामाजिक संस्थाओं के बारे में नहीं जान पाएंगे।
इसलिए इतिहास और समाजशास्त्र एक दूसरे से संबंधित हैं। थर्ड है हमारा प्राचीन घटनाओं में वर्तमान घटनाओं का संबंध। इतिहास अतीत काल की सामाजिक घटनाओं के स्वरूप का ज्ञान कराता है। इतिहास इस बात को स्पष्ट करता है कि कोई विशेष घटना, ध्यान रखना, विशेष घटना क्यों और कैसे घटित हुई। समाजशास्त्र भी इन्हीं सामाजिक घटनाओं का विश्लेषण करता है। सामाजिक घटनाओं का इतिहास ऐतिहासिक विवेचन करने के कारण इतिहास समाजशास्त्र से संबंधित है। सामाजिक परिस्थितियों पर इतिहास का प्रभाव क्या है? तो सामा, हमारी सामाजिक परिस्थितियों पर इतिहास का प्रभाव पड़ता है। इतिहास हमें यह ज्ञान प्रदान करता है कि विभिन्न परिस्थितियों के परिणाम स्वरूप समाज में किस प्रकार की दशाएं उत्पन्न होती हैं और उनका सामाजिक जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है। फाइव है हमारा बेटा इतिहास द्वारा संस्कृति और सभ्यता का अध्ययन। इतिहास घटनाओं का वर्णन मात्र नहीं है, ठीक है। इतिहास जो है वो घटनाओं का मतलब वर्णन मात्र नहीं है। ये कह रहा है कि मतलब इतिहास में केवल घटनाओं का मतलब वर्णन ही नहीं है, अपितु तो इतिहास संस्कृति सभ्यता का भी अध्ययन करता है। क्या करता है? आपकी संस्कृति जो है, आपकी सिविलाइजेशन जो है, सभ्यता है, सभ्यता का भी मतलब अध्ययन करता है और आपकी कल्चर जो हमारी संस्कृति है उसका भी जो अध्ययन करता है। समाजशास्त्र भी सभ्यता और संस्कृति के विषय का अध्ययन करता है। मतलब हिस्ट्री भी जो इतिहास है हमारा वो भी संस्कृति और सभ्यता का अध्ययन करता है और समाजशास्त्र जो है वो भी हमारी सभ्यता और संस्कृति के विकास का अध्ययन करता है। इस दृष्टि से समाजशास्त्र इतिहास से संबंधित है। अगला है हमारा कि समाजशास्त्र और इतिहास में अंतर क्या है। तो यद्यपि समाजशास्त्र और इतिहास में घनिष्ठ संबंध है, फिर भी समाजशास्त्र और इतिहास पृथक विषय हैं, तो दोनों को पर्याप्त भिन्नता है, दोनों में पर्याप्त भिन्नता है। समाजशास्त्र और इतिहास के अंतर को निम्न प्रकार स्पष्ट कर सकते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है हमारा, इतिहास प्राचीन काल की घटनाओं का अध्ययन करता है, जबकि समाजशास्त्र में वर्तमान कालीन घटनाओं और समस्याओं का अध्ययन किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इतिहास जो है वो प्राचीन काल की घटनाओं का अध्ययन करता है हमारा, और समाजशास्त्र हमारा वर्तमान कालीन घटनाओं और समस्याओं का अध्ययन किया जाता है समाजशास्त्र में। सेकंड है, इतिहास किसी विशिष्ट समाज का विशिष्ट काल में क्रमबद्ध अध्ययन करता है, जबकि समाजशास्त्र की अध्ययन वस्तु संपूर्ण समाज है। ओके, थर्ड हमारा, इतिहास यह बताता है कि घटना कब घटित हुई, जबकि समाजशास्त्र में घटनाओं के घटित होने के कारणों की विवेचना की जाती है।
फोर्थ है हमारा, इतिहास सामाजिक संस्था समस्याओं का अध्ययन एकमात्र है, मतलब इतिहास जो है वो सामाजिक समस्याओं का अध्ययन मात्र है, जबकि समाजशास्त्र में सामाजिक समस्याओं के परिणामों और उन्हें हल करने के सुझाव पर भी विचार किया जाता है। समाजशास्त्र में फाइव नंबर है हमारा, समाजशास्त्र में वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग किया जाता है, जबकि इतिहास में ऐतिहासिक पद्धति का प्रयोग किया जाता है। सिक्स है हमारा, एक पार्क का मत है कि इतिहासकार मानव अनुभव और मानव प्रकृति का मूर्त विज्ञान है और समाजशास्त्र अमूर्त विज्ञान है। ओके, सेवन पॉइंट है, रॉबर्ट वे, वेर स्ट्रीट के अनुसार इतिहास विशिष्ट सामाजिक घटनाओं का अध्ययन है, जबकि समाजशास्त्र मानव के सामाजिक जीवन का सामान्य अध्ययन है। निष्कर्ष देखते हैं हम लोग कि समाजशास्त्र और इतिहास के संबंध को स्पष्ट करते हुए टीवी वाटो वाटोमोर ने कहा कि इतिहास लेखन तथा समाजशास्त्र को बहुत अधिक एक दूसरे से पृथक नहीं किया जा सकता। वे एक ही विषय वस्तु अर्थात समाज में रहने वाले मनुष्यों से संबंधित हैं। कभी एक ही दृष्टिकोण से उन्हें देखते हैं तो कभी भिन्न भिन्न दृष्टिकोण से उन्हें देखते हैं। तो ये है आपका क्वेश्चन, और थोड़ा और रह गया है अभी ये, इसको भी देख लेते हैं ज़रा। नहीं सॉरी, इतना ही क्वेश्चन है आपका और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और आप लोग ज़रा इसके लिए सही से तैयार कीजिएगा। Thank you.